नमस्कार दर्शकों, मैं हूं करुणा और आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे इस अर्थराइटिस अवेयरनेस बेस्ड प्रोग्राम में, जिसका नाम है reversing arthritis the scientific way. दर्शकों, हमारा ये show reversing arthritis the scientific way आपके उन सभी सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करता है जो आर्थराइटिस और उसके दर्द से जुड़े हुए हैं। और इसी मुहिम में हमारा साथ दे रहे हैं इंडिया के नंबर वन लाइफस्टाइल डॉक्टर और sports medicine specialist doctor Gaurav Sharma.
Doctor Gaurav Sharma देश के मशहूर लाइफस्टाइल डॉक्टर और स्पोर्ट्स मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं। डॉक्टर gaurav sharma ने 10 वर्षों से भी अधिक वेस्टर्न मेडिसिन में शिक्षा हासिल की। इन्होंने चिकित्सा की कई अन्य पद्धति जैसे आयुर्वेद और एक्यूपंक्चर का भी गहन अध्ययन किया है। पिछले 13 सालों से doctor gaurav sharma vitamins, minerals, antioxidants, जड़ी बूटियों और न्यूट्रास्यूटिकल्स पर लगातार रिसर्च कर रहे हैं और इस परिश्रम का परिणाम है आर्थराइट प्लस।
आज हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर gaurav sharma खुद मौजूद हैं। आइए उनका स्वागत करते हैं। Doctor Gaurav, welcome to the show.
Thank you very much Karuna ji.
Doctor gaurav sharma यहाँ मौजूद हैं और आपके सभी सवालों के जवाब देने के लिए तत्पर हैं। तुरंत फोन उठाइए, आपके स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहा है उस पर डायल कीजिए, हम आपसे बात करेंगे और डॉक्टर gaurav sharma आपकी सारी क्वेरीज का जवाब देंगे। डॉक्टर गौरव, कई बार ऐसा देखा गया है कि थर्टी टू फोर्टी के एज ब्रैकेट में लोग अक्सर बहुत केयरलेस रहते हैं, उन्हें लगता है उन्हें कुछ नहीं हो, होगा, लेकिन कभी-कभी उनको हल्का-फुल्का जोड़ों में दर्द रहता है जिसे वो कई बार लाइटली ले लेते हैं। कुछ लोग चेकअप भी कराना चाहते हैं। तो किस तरह से श्योर होता है कि आर्थराइटिस की शुरुआत है या फिर है, और किस तरह के डॉक्टर के पास जाना चाहिए और क्या टेस्ट्स हैं?
देखिए, थर्टीज़ और फोर्टीज़ के अंदर डेफिनेटली ऑस्टियोआर्थराइटिस की आजकल डेवलपमेंट होनी शुरू हो गई है पेशेंट्स के अंदर, और ज़्यादातर लोग कंप्लेन करते हैं कि उठते बैठते हुए दर्द होना शुरू होता है, हल्का फुल्का, ज़्यादा समय तक खड़े रहते हैं या चलते हैं तो दर्द बढ़ जाता है, लेकिन वो फिर वो ठीक हो जाता है। ऐसा नहीं होता कि वो अपाहिज टाइप के हो जाते हैं, कुछ पटाखे वगैरह बजते हैं घुटनों के अंदर, मतलब कटाक वगैरह होती है। तो ये शुरुआत के साइंस हो सकते हैं कि ऑस्टियोआर्थराइटिस की डेवलपमेंट है। उसके लिए डेफिनेटली सबसे पहले आपको एक जो सबसे ज़्यादा कॉमन डॉक्टर्स हैं, जिनको हम ऑर्थोपेडिशियंस बोलते हैं, ज़्यादातर सर्जन्स होते हैं, उनके पास ज़रूर एग्जामिनेशन के लिए जाएं और वो एग्जामिनेशन करके बता सकते हैं कि ऑस्टियोआर्थराइटिक चेंजेस हैं या नहीं। अ, उसके अलावा आप उन, वो अगर रेकमेंड करते हैं या अगर नहीं रेकमेंड करते, फिर भी एक घुटने का एक्सरे करवाना चाहिए। उस एक्सरे से हमें एटलीस्ट पता चल सकेगा कि जो जॉइंट की स्पेस है वो मेंटेन्ड है या वो कम हो गई है, यानी कि कार्टिलेज हमारा पतला हो गया है, तो उससे भी आगे फ्यूचर में डेवलपमेंट हो सकती है।
और जितनी जल्दी आप इसको पकड़ लेंगे उतना ही आसान काम हो जाता है। और अगर आप क्वाड्रिसेप स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, जो कि हमारे पेशेंट्स डेफिनेटली ऑन डिमांड ले सकते हैं हमारे स्टाफ से। उसके अलावा साइकिलिंग के ऊपर ध्यान दे सकते हैं कि एटलीस्ट जॉइंट पर से लोड हटे, और डेफिनेटली आपको रीजनरेटिव न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो शरीर के अंदर डालने होंगे। उसके लिए डेफिनेटली दूध में थोड़ी हल्दी घोल के पी सकते हैं रात को, एंटी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स मिलेगा। और उसके अलावा आप अदरक थोड़ा ज़्यादा खा सकते हैं, उसमें भी काफ़ी एंटी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स है। शलाकी गूगल मिलता है तो उसको ले सकते हैं। तो इस तरह के आप देसू घरेलू नुस्खे भी अपना सकते हैं। लेकिन अगर बेस्ट रिकंस्ट्रक्शन करनी है तो ऑफकोर्स आप प्रोफिलैक्सिस यानी कि प्रिवेंशन के लिए अर्थराइट प्लस का एक या दो कैप्सूल तीन महीने तक लें और उससे भी आपको काफ़ी प्रिवेंशन हो जाएगी और रिपेयर हो जाएगी और ज़्यादा परेशानी कभी नहीं आएगी। और क्योंकि अगर आप शुरू में प्रिवेंशन कर लेंगे तो काम बहुत आसान हो जाता है।
ऐसा भी हो सकता है कि अगर शुरू में ही प्रिवेंशन कर ली तो ज़िंदगी भर ये प्रॉब्लम दोबारा आपकी ओर रुख नहीं करेगी।
एब्सोल्युटली, जैसे कि आपने हर साल अपना आपने देखा कि शुरुआत हो रही है ऑस्टियोआर्थराइटिस की, तो आपने महीने दो महीने तीन महीने का कोर्स किया, चाहे वो हाफ डोजेज पे ही हो, एक या दो कैप्सूल, और उसके बाद आप देखेंगे आपको आराम मिल गया तो उसको हर साल रिपीट करते रहें। जो डैमेज हो रहा है उसको लगातार बराबर बनाते रहें। इमेजिन कीजिए कि आपकी बिल्डिंग के ऊपर से पलस्तर हट रहा है तो उसको पलस्तर करते रहें हर साल, आपकी बिल्डिंग भी खूबसूरत रहेगी और कभी नी रिप्लेसमेंट जैसी खतरनाक चीज़ तक आपको कभी जाना नहीं पड़ेगा।
जी। जी डॉक्टर साहब, एक कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ।
जी जी।
हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी, मैं लता बोल रही हूँ।
कहाँ से लता जी?
मैं दिल्ली से बोल रही हूँ।
जी लता जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। इसका नाम है reversing arthritis the scientific way. Doctor Gaurav Sharma भी हमारे साथ बैठे हैं, आप उनसे बात करेंगी?
हाँ जी।
जी।
हेलो,
हेलो, नमस्कार जी।
हाँ जी लता जी नमस्कार। दिल्ली में कहाँ से बोल रही हैं आप?
ए, दिल्ली में द्वारका से बोल रहे हैं।
द्वारका से बोल रहे हैं आप, अच्छा जी। तो तो आपकी उम्र कितनी है लता जी?
हाँ जी। मेरी फोर्टी फोर है।
और आपको किस किस परेशानी से आप पीड़ित हैं?
मुझे बैक प्रॉब्लम है और ये घुटनों में थोड़ा सा थोड़ा मतलब दर्द है और एक राइट साइड घुटने में ना आवाज़ आती है, कट कट आवाज़ भी आती है, मतलब जॉइंट्स में जैसे एल्बो के जॉइंट्स में भी पेन है। तो मैं अभी ये आपकी ये सप्लीमेंट जो ले रही हूँ तो मैं दो महीने तक तो मैं ले चुकी हूँ और लेकिन मेरा थोड़ा बीच में कभी कभी मिस हो जाता है।
आ, जी जी जी। छूट जा
मिस इसलिए हो जाता है कि जैसे फास्ट वगैरह होता है तो मैं उस समय नहीं लेती हूँ, तो उस समय मेरा थोड़ा रह जाता है।
जी।
तो अभी मैं दो महीने से ले रही हूँ।
लता लता जी आपको कहीं रूमेटॉइड आर्थराइटिस की परेशानी तो नहीं है?
मैंने ये टेस्ट नहीं करवाया है, मैंने तो जैसा आपका प्रोग्राम प्रोग्राम देखकर जैसे कि इससे इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसलिए मैंने स्टार्ट करा दिया है।
जी टेस्ट कराइए। जी आप आ, आपके शरीर में अकड़न तो नहीं रहती सुबह?
स्टार्ट किया है। हाँ, मुझे बैक में बैक में होती है सुबह मॉर्निंग के टाइम में, जैसे पाँच छः घ-, पाँच घंटे के बाद जैसे नींद में अपने आप पेन स्टार्ट होता है और अकड़ जाती है पीठ।
छोट अकड़ जाता है शरीर तो वह
हाँ, और पीठ में प्रॉब्लम ये है कि लोअर जो है, लोअर बैक में मतलब मुझे एक हड्डी जो है नीचे की जो हड्डी है वो आगे की तरफ मूव कर गई है।
अच्छा जी, यानी कि आपका
तो उसका मैंने हाँ वो, अ, ए, ए, वो करवाया था, एमआरआई करवाया था, काफ़ी टाइम पहले करवाया था, तो उसमें पता चला था कि एक हड्डी जो है वो आगे निकल गई है, उसी के बीच में जो वेन्स है ना वो प्रेस कर जाते हैं, इस वजह से पेन वगैरह काफ़ी।
उसको जी। हम्म नर्व्स प्रेस कर जाती हैं। जी, स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस की बात स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस की बात कर रहे हैं आप बेसिकली।
हाँ, वो पैर तक मेरे दर्द आता है।
एक तो बैक की एक्सरसाइज ज़रूर करें, साथ साथ मैं आपकी जो कंडीशन है वो रूमेटॉइड आर्थराइटिस की है, वो इसमें अगर आपको आराम दे रहा है प्रोडक्ट एग्जैक्टली उसके लिए डिज़ाइन नहीं किया गया, लेकिन आपको आराम दे रहा है तो इसको ज़रूर लें, लेकिन बैक की एक्सरसाइजेस पे खास ध्यान दें और सूजीज का स्प्रे ज़रूर लगाएं, उससे आपको बहुत आराम मिलेगा और आपकी पेन रिलीफ होगा।
हाँ, हाँ। हाँ। अच्छा। अच्छा। हाँ, मैं हाँ।
लेकिन इसको लंबे समय तक लेते रहें कि एटलीस्ट आपको ये बेनिफिट दे और आपको पेन किलर्स की तरफ रुख ना करना पड़े।
हाँ, मैं, मैं मुझे ना मेडिसिन सूट नहीं करती है, मैं कुछ और मेडिसिन लेती नहीं हूँ क्योंकि मुझे कैल्शियम वगैरह भी बताया था, लेकिन वो कैल्शियम लेने से मुझे चक्कर सा आता है, इसलिए मैं कैल्शियम वगैरह कुछ नहीं ले रही हूँ।
जी। अच्छा जी, तो तो
ये सिर्फ आपके ये जो सप्लीमेंट है ये मुझे ठीक लगता है, यही मैं ले रही हूँ, तो मुझे इससे अच्छा लगता है, इससे एनर्जी वगैरह भी थोड़ा मुझे मतलब अच्छा लग रहा है।
जी आ, अच्छा जी, ओवरऑल और ओवरऑल अच्छा लगता है।
और मुझे ये
तो आपकी तो बड़ी कठिन कंडीशन है, कैल्शियम से चक्कर आते हैं आपको, तो दे तो क्या दें।
हाँ, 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 बहुत हाँ, मुझे हम्म, हाँ, मैं, मैं आपसे एक बार मिलना भी चाहती हूँ कि मैं एक बार मैं सोच रही मैं अपना पूरा वो दिखाना चाहती हूँ कि बैक प्रॉब्लम से और मेरे घुटनों में भी दर्द स्टार्ट है, मतलब पहले से काफ़ी बेटर है, आराम है मुझे।
<laughs> जी, तो आप जी बिल्कुल आइए, बिल्कुल जी। जी। जी।
और ये एल्बो के भी जो जॉइंट्स में पेन था मेरा, हाथ लगाने से जैसे दबाती थी ना तो मुझे बहुत दर्द होता था, लेकिन अब उसमें भी काफ़ी रिलीफ है मुझे।
जी। जी, अपना विटामिन डी ज़रूर लें, विटामिन डी का अपने सप्लीमेंटेशन ज़रूर करें एक्स्ट्रा, और विटामिन बी ट्वेल्व को एक्स्ट्रा डेफिनेटली सप्लीमेंट करें।
तो अच्छा अच्छा।
और आप हमें बैक के लिए मिलना चाहते हैं तो मैं एक्सरसाइज आपको डेफिनेटली बता सकता हूँ, लेकिन रूमेटॉइड आर्थराइटिस में आप मुझसे मिलेंगी भी तो मैं बहुत ज़्यादा आपकी मदद नहीं कर सकूँगा, लेकिन हमारा काम चल रहा है।
हम्म, हम्म। अच्छा अच्छा।
देखिए, उम्मीद करेंगे कि हम इसको, इस कंडीशन को भी इम्प्रूव कर सकें। तब तक एंजॉय कीजिए, ईश्वर ने आपकी मदद की है इस कंडीशन को डेफिनेटली बढ़ते चलिए आगे हिम्मत के साथ।
हम्म, हम्म। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है जी, thank, हाँ, thank you, thank you, धन्यवाद।
Thank you, thank you, अपना ख्याल रखें। Thank you, धन्यवाद।
दर्शकों, डॉक्टर gaurav sharma हमारे साथ बैठे हैं, आपके सभी सवालों के जवाब दे रहे हैं, किंतु फिर भी आपके पास कुछ सवाल हैं और आप कुछ पूछना चाहते हैं तो डॉक्टर gaurav sharma और उनकी पूरी टीम आपकी मदद करने के लिए तत्पर है। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉल कीजिए।
डॉक्टर गौरव ये बता रही थी ये 44 इयर्स के आसपास हैं और इनको दूसरे तरह का आर्थराइटिस है, तो how come आपका सप्लीमेंट आर्थराइटिस प्लस इनके लिए भी वर्क कर गया?
वेल आर्थराइट प्लस के अंदर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं और जो रिसर्च बताती है उसी से काम करता है। सबसे पहले रिसर्च ने हमें ये बताया है कि जो ग्रीन शेल्ड मसल जो होते हैं, जो न्यूजीलैंड के अंदर पाए जाते हैं, उनके अंदर बड़ा स्पेसिफिक एंटी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स है और वो स्ट्रक्चरिंग के अंदर भी हेल्प करते हैं, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन कम करते हैं। तो हमने काफ़ी सारे पेशेंट्स में देखा और रिसर्च ये बताती है करीब 50 60 70 परसेंट के अंदर इंप्रूवमेंट आता है। लेकिन उसके साथ साथ हमने क्या करा कि हम ये भी जानते हैं कि इन्फ्लेमेशन होती है, यानी कि सूजन है अंदर, तो हम जानते हैं कि हल्दी में बहुत ही अच्छी कैपेबिलिटीज़ हैं उस इन्फ्लेमेशन को कम करने की। हम जानते हैं शलाकी गूगल भी आपकी बहुत मदद करता है इन्फ्लेमेशन के चलते। हम ये भी जानते हैं कि अदरक और जिंजर के अगर बहुत सीरियस एक्सट्रैक्ट्स हैं आपके पास तो वो भी मदद करते हैं, और साथ साथ कॉन्ड्रोइटिन और ग्लूकोसामिन जैसे जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो रिस्ट्रक्चरिंग और जॉइंट के अंदर ओवरऑल एंटी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स देते हैं। तो जैसे कि हमने म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स, ग्लाइकोअमीनोग्लाइकन्स की बात करी थी, ये सारे मिलजुल के काम करते हैं। लेकिन वो वहाँ पर इस कंडीशन के अंदर क्योंकि ये गृह युद्ध है तो डिपेंड करता है किस तरीके से बॉडी अटैक कर रही है और कितना हम रिपेयर कर पाते हैं। इसलिए रिपेयर इसलिए रिपेयर तो ये कर लेता है काफ़ी, लेकिन उसके साथ लगातार डैमेज होता है, यानी कि आज हमने किले की दीवार को थोड़ा सा ठीक किया तो कल वो फिर उसको तोड़ देंगे।
और कितना डैमेज हुआ है। जी,
तो इसी वजह से हम ये कहते हैं कि 60 70 80 प्रतिशत लोगों के अंदर फ़ायदा होता है। अगर किन्हीं का जिनका बहुत फ्लेयर अप नहीं है उनको फ़ायदा काफ़ी ज़्यादा होता है, और जिनका काफ़ी फ्लेयर अप होता है तो उनको उतना नहीं होता है एज़ कंपेयर टू।
ये तो बहुत ही बहुत ही अच्छी न्यूज़ है।
जी
डॉक्टर साहब एक और कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ।
जी।
जी नमस्कार। हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, आपका शुभ नाम?
जी मेरा नाम निर्मल है।
जी निर्मल जी, आप कहाँ से बोल रही हैं?
मैं दिल्ली से बोल रही हूँ। मेरी एज सिक्सटी सिक्स ईयर है।
जी निर्मल जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे शो में। इस शो का नाम है reversing arthritis the scientific way और डॉक्टर gaurav sharma भी यहाँ ही बैठे हैं और वो आपकी हर बात का जवाब देंगे। आप करेंगी उनसे बात?
जी।
जी जी निर्मल जी।
हेलो हेलो
हेलो हेलो नमस्ते डॉक्टर साहब।
निर्मल जी नमस्कार, प्रणाम, कैसी हैं आप?
हाँ जी डॉक्टर साहब, कुछ पहले से काफ़ी बेटर है। मेरे को आठ साल से घुटने में प्रॉब्लम है।
कुछ और विस्तार में बताएं। जी जी
हाँ जी, मेरे को कमर की भी पाँच साल से प्रॉब्लम है। मैंने कमर के भी एमआरआई कराए हैं।
जी।
वो कह रहे हैं नसें दब रही है, जिससे मेरे पैर भी सुन्न हो जाते हैं और टांगों में भी दर्द हो गई थी, पैर भी सुन्न हो गए थे।
जी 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 जी। तो तो आपको क्या स्लिप डिस्क बता रहे हैं, डिस्क बल्ज बता रहे हैं?
अब नहीं नहीं, वो नसें कुछ दब रही है और एक बीच में कह रहे हैं कोई गोला ड्राई है और वो कह रहे हैं मेजर ऑपरेशन होगा कमर का भी।
हाँ जी जी, यानी कि जो दब रही है नर्व वो डिस्क ही दबाती है ज़्यादातर, और उसको वो काटना चाहते हैं ऑपरेशन से।
और हाँ जी, हाँ
तो तो कैसा चल रहा है?
हाँ जी।
आपने आर्थराइट प्लस लिया?
हाँ जी, पहले से तो बेटर। मैंने घुटनों में छह इंजेक्शन भी स्टेरॉइड के लगवाए हैं डॉक्टर साहब।
ओहो, छः इंजेक्शन स्टेरॉइड के लगवा चुके, तो वहाँ पर भी काफ़ी डैमेज हो गया होगा आपको।
हाँ जी। हाँ जी, मैं ना अमेरिका में गई थी पहले, आठ साल पहले, तब प्रॉब्लम शुरू हुई थी, मैं गिर गई थी तो उसके बाद ही प्रॉब्लम शुरू हुई। वहाँ तीन इंजेक्शन वहाँ अमेरिका में लगाए, उन्होंने एम आर आई किया तो उन्होंने ही अमरे वो ऑपरेशन बोला था।
जी जी जी। जी जी।
फिर मैंने मूव फ्री भी उन्होंने वहाँ से लाई थी, चार साल खाई। मेरी बेटी भी डॉक्टर है वहाँ पे अमेरिका में, तो वो लेके आई थी, वो भी खाई।
जी जी जी।
तो अब बेटी कहती थी ऑपरेशन कराओ भाई, मैं अब चल भी नहीं सकती, घर में भी बस थोड़ा बहुत इधर उधर होते हो।
जी। जी जी जी।
मतलब खाने से मेरे को चालीस परसेंट तो आराम है। मेरे को चार महीने हो गए खाते।
चालीस परसेंट आराम हो गया आपको। जी, बहुत बहुत अच्छी खबर है।
हाँ
आपने चार साल एक फूड सप्लीमेंट खाया अमेरिका से। और आपकी बेटी किस तरह की डॉक्टर हैं, कौन सी स्पेशलिटी है उनकी?
हाँ। न्यूरो न्यूरो है, चाइल्ड न्यूरो।
न्यूरोलॉजिस्ट है या न्यूरोसर्जन है?
नहीं नहीं, न्यूरोलॉजिस्ट है और मेरा दामाद दोनों ही डॉक्टर हैं।
न्यूरोलॉजिस्ट।
हाँ जी हाँ जी।
आपकी बेटी हैरान नहीं हुई है कि अचानक कैसे फायदा हो गया? वो तो ऑपरेशन की बात कर रही थी।
हाँ जी, वो वो तो ऑपरेशन के लिए बोलती है, अब आएगी तो मैंने उसको कहा अभी बेटर चल रहा है, जब तू आएगी तब देखेंगे।
हाँ, तो वो काफ़ी अचंभित होंगी कि कैसे आपको आराम मिल गया।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
उन्होंने सारी चीज़ें दाव पेच और सब कुछ लगा के देख लिया तो कुछ हुआ नहीं है।
हाँ जी।
तो निर्मल जी, सबसे पहले समझिए कि आपकी कंडीशन काफ़ी बिगड़ी हुई है। मेरे हिसाब से ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप एक्सरसाइज कर लें।
हाँ जी। हाँ जी।
क्योंकि आप दिल्ली रहती हैं, आप बहुत ही खुशकिस्मत हैं, आप हमसे मिल सकते हैं। और मैं आपको कुछ एक्सरसाइजेज बताऊंगा और साथ-साथ आप ये अर्थराइटॉल जैसा जो एक पाउडर जो कोलेजन है उसको स्टार्ट करें और सूजीज का स्प्रे ज़रूर लगाएं, उससे आपको इमीडिएट रिलीफ मिलेगा।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ
और बैक की एक्सरसाइजेज पे ध्यान दें और घुटने की एक्सरसाइजेज भी हम बताएंगे।
हाँ।
और मुझे मैं चाहता हूं कि आपकी जब बेटी आए तो आप उनको इतना अचंभित कर दें कि वो कहें जी अभी तक तो हम कर क्या रहे थे कि ऐसी चीज़ें भी अवेलेबल हैं इस दुनिया के अंदर।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
और वो हमारा जो जो पिछड़ा हुआ देश है उसके अंदर भी कुछ ऐसी इनोवेशंस अच्छी की जा रही हैं।
और हाँ जी।
तो तो
अच्छा डॉक्टर साहब, स्प्रे मैंने पूछा तो कहते अभी तो नहीं है। मैं हर बार फोन कर
जी वो निर्मल जी स्प्रे आता है जाता है, कब गायब हो जाता है कुछ नहीं पता होता। तो आप डेफिनेटली पता करते रहें उस स्प्रे को, उसकी सप्लाई कम रहती है, उसको फटाफट लें, उसको अपनी ट्रीटमेंट के अंदर ऐड करें, आपको आराम मिलेगा।
अच्छा अच्छा है। हाँ जी।
लेकिन सबसे बेस्ट आपके लिए रहेगा कि मुझसे मिलें आके, और मैं पर्सनली एग्जामिन करके आपको बता सकता हूँ और इतना अश्योर कर सकता हूँ अभी टेलीफोन के ज़रिए ही, जो हमारा टेलीविज़न का जो ज़रिया है, कि शायद 99.9% आपको ऑपरेशन नहीं कराना पड़ेगा।
हाँ। हाँ हाँ जी। हाँ जी, मैं देखती हूँ आपका प्रोग्राम। अच्छा, कुछ क्वेश्चन के जो आंसर तो वैसे ही मिल जाते हैं।
जी जी जी।
मैंने चार महीने खाई है, तीन महीने की अभी और मंगाई है।
जी को
दो तीन महीने तो मैंने दो दो कैप्सूल खाए हैं। डॉक्टर साहब, मेरे को बहुत हॉट फ्लैशेस होते थे।
हॉट फ्लैशेस होते थे। अब आप इसको लगातार कम से जी जी, इसको कम से कम
हाँ जी, फिर एक एक महीने से एक ही कर दिया मैंने।
आप अभी फटाफट इसके साथ हमने जैसे आर्थराइटॉल बोला है, जो कोलेजन है, उसको इंट्रोड्यूस करें अपनी ट्रीटमेंट में और जल्दी से सूजीज का स्प्रे इस्तेमाल करें, उससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा।
हाँ जी। हाँ जी।
और हमसे मिले आके मैं आपको कुछ एक्सरसाइजेज बताऊंगा, उससे आपको और आराम, आराम मिलेगा।
हाँ जी।
और साथ साथ हम विटामिन डी थ्री और आपके बी ट्वेल्व के भी टेस्ट करके देखेंगे।
हाँ, विटामिन डी भी मैंने शुरू कर दिया, एक महीने से वीकली लेती हूँ और कैल्शियम भी साथ में ले रही हूँ।
जी जी जी, उसको लेते रहें और विटामिन बी ट्वेल्व भी चेक करवाएं अपना, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है उसका नर्व की कंडक्शन के अंदर, तो उसको भी चेक कराएं और हमसे मिले आके, तो हम आपकी मदद कर सकेंगे बेहतर।
हाँ जी। हाँ जी।
जी, और ये जो आपके रिजल्ट्स मिले बहुत ही अच्छे हैं, चालीस परसेंट आपकी कंडीशन के अंदर।
हाँ जी।
शायद बहुत लोगों की कंडीशन काफ़ी आसान होती लेकिन आपकी कॉम्प्लिकेटेड है, तो एंजॉय कीजिए, ईश्वर को thank you करिए और, और हम कॉन्फिडेंट और ज़बरदस्त कदम बढ़ाते रहेंगे जब मिस निर्मल बिल्कुल पेन फ्री होंगी और लाइफ उनकी होगी एक्साइटिंग।
हाँ जी। हाँ जी।
तब तक अपना रखें ख्याल, take care,
Thank you doctor.
thank you
धन्यवाद निर्मल जी, और हमें पूरी उम्मीद है कि आप जल्द से जल्द डॉक्टर गौरव की अपॉइंटमेंट लेंगी ताकि डॉक्टर गौरव आपको फर्दर गाइड कर पाएँ और आप में और भी इम्प्रूवमेंट आ पाए।
Thank you doctor.
जैसा कि आप जानते हैं कि हम जोड़ों के दर्द से संबंधित सभी तरह के सवाल और उनके जवाब ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पास कोई भी क्वेरी है या आप कुछ जानना चाहते हैं या आपके कोई परिजन हैं जो इस दर्द से पीड़ित हैं, तो आप हमें संपर्क करें इस नंबर पर। डॉक्टर, इनमें 40% इम्प्रूवमेंट आया है और वक्त हो चला है अलविदा कहने का, लेकिन उसके पहले हमारा favourite tip.
ji, thank you Karuna ji. आज मैं आपके साथ एक टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूं और वो है सोच के बारे में। जब हमारी सोच पॉजिटिव होती है तो हम कुछ भी कर सकते हैं और अगर हमारी सोच नेगेटिव होती है तो आप हमें कुछ भी दे दीजिए, हम कुछ भी नहीं कर सकते। इसी के इसी के ऊपर हमें हमारे एक जानकार ने एक एक चुटकुला सुनाया था, तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो एक दिन एक इंसान अपनी गाड़ी में सिग्नल के ऊपर, जैसे कि ट्रैफिक लाइट के ऊपर गाड़ी रुकी थी और वहाँ पर इंतज़ार कर रहा था कि कब वो हरी बत्ती हो तो उनकी जो सवारी है वो आगे बढ़े। इतने में एक हट्टा कट्टा अच्छा भिखारी उनके सामने आता है कि बाबा कुछ दे दो। तो वो कहता है कि जी कुछ भीख दे दो। उससे पूछता है अरे एक बात बताओ, आप हट्टे कट्टे हो, आप ऐसे भीख मांगते हो और आपको थोड़ा सा तो मेहनत करनी चाहिए, काम वाम करनी चाहिए। वो कहते हैं बाबूजी क्या करें, कुछ होता नहीं है। अच्छा चलिए, अब बताइए कि आज मैं अगर आपको एक करोड़ रुपया दे दूं तो आप उसका क्या करेंगे? तो जो भिखारी है उसने काफ़ी इंटरेस्टिंग जवाब दिया, जिससे वो साहब काफ़ी अचंभित हुए और अपना सर खुजाने लगे। तो जवाब कुछ ऐसा था, ज़रा ध्यान दीजिए। कहते हैं साहब जब आप मुझको एक करोड़ रुपया देंगे तो जी मैं ऐसा करूँगा, यहाँ पर ना सारी सड़कों पे कारपेट बिछा दूंगा। कहते क्यों कारपेट क्यों बिछा दोगे? अरे सर ऐसा है कि दोपहर में गर्मी बहुत हो जाती, पैर बड़े जलते हैं। तो <laughs> आप इस पर थोड़ा विचार करें।
सोचिए कि सोच बड़ी एक सिंपल चीज़ है, सोच लिया तो कुछ भी हो सकता है और सब कुछ मिला तो भी कुछ नहीं कर सकते। तो तब तक अपना ख्याल रखें, टेक केयर।
जी डॉक्टर, आपने सही कहा, सकारात्मक और नकारात्मक सोच, ये दो ऐसे पहलू हैं जो इंसान की ज़िंदगी को बदल सकते हैं।
जी बिल्कुल।
आप स्टूडियो में आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you very much Karuna ji.